नमस्कार आदाब न्यूज़ क्लिक के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए नज़र डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। देश का ताना बाना बिगाड़ती खतरनाक हिंदुत्व राजनीति की हिंसक घटनाएँ। कर्मचारी संगठनों ने ई-श्रम पोर्टल का स्वागत किया पर कमियाँ भी बताई। झारखंड सरकार ने निजी कंपनियों से किया एमओयू करार, उठ रहे हैं कई बड़े सवाल। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में तीस हज़ार नौ सौ इकतालीस नए मामले 350 मरीजों की मौत। देश में हिंदुत्व के नाम पर हिंसा करके अल्पसंख्यक समाज में लगातार भय का माहौल पैदा किया जा रहा है। हिंदी भाषी प्रदेशों जैसे मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश में लगातार धार्मिक सौहार्द पर घात हो रहे हैं। मध्य प्रदेश धर्म के नाम पर नफरत और अपराध का केंद्र बनता जा रहा है। राज्य में हाल ही में कुछ ऐसी घटनाएँ हुई हैं जिसमें अल्पसंख्यक समुदाय के लोगों के साथ कथित दक्षिणपंथी विचारधारा के लोगों ने धार्मिक आधार पर हिंसा की है। इधर कुछ समय से लगातार दक्षिणपंथी विचारधारा से प्रभावित कुछ लोगों द्वारा अल्पसंख्यक समुदाय को निशाना बनाया जा रहा है। मुस्लिम समाज के जिन लोगों को निशाना बनाया जा रहा है उनमें ज़्यादातर वंचित वर्ग से आने वाले हैं जो ठेला लगाकर या चूड़ियाँ आदि बेचकर अपनी दो वक्त की रोटी का इंतज़ाम करते हैं। ऐसे मामलों की खबर खबरें मथुरा, अजमेर, इंदौर, देवास, उज्जैन, आगर मालवा और कानपुर से प्रकाश में आई हैं। अभी हाल में भारतीय जनता पार्टी द्वारा शासित उत्तर प्रदेश के मथुरा के विकास बाज़ार में एक मुस्लिम युवक को डोसा ठेला श्री नाथ जी के नाम पर लगाने पर एक उग्र भीड़ द्वारा धमकाया गया। मुस्लिम युवक को भीड़ ने अपशब्द कहे और उन, उसके ठेले पर लगा बैनर फाड़ दिया। पीड़ित ने न्यूज़ क्लिक को फ़ोन पर बताया कि हिंसक भीड़ खुद को बजरंग दल का एक हिस्सा बता रही थी। हिंसक भीड़ को शायद कानून का कोई डर नहीं था। अभद्रता के बाद उन्होंने उसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। बताया जा रहा है कि ये कि जमा भीड़ को मुस्लिम युवक के ठेले का हिंदू नाम श्रीनाथ जी होने पर आपत्ति थी। क्षेत्राधिकारी वरुण कुमार ने मीडिया को बताया कि पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है। पीड़ित इरफान ने अज्ञात लोगों के विरुद्ध रिपोर्ट भी दर्ज कराई है। इससे पहले भी 12 अगस्त को उत्तर प्रदेश के कानपुर में बजरंग दल के कथित कार्यकर्ताओं ने अफसार अहमद नाम के ई रिक्शा चलाने वाले को बेरहमी से मारा। जब उग्र भीड़ अफसार अहमद को मार रही थी, उस समय उनकी बेटी अपने पिता को बचाने के लिए रो रो कर फरियाद लगा रही थी। इसका भी वीडियो सामने आया है जिसमें अफसार अहमद को मारने वाले गले में भगवा स्कार्फ डाले हुए हैं, जो उससे लगातार जय श्री राम के नारे लगवा रहे थे। दिलचस्प बात यह है कि धर्म के नाम पर हिंसा करने वाले इतने बेखौफ हो चुके हैं कि वो हिंसा की तस्वीरें और फ़ोटो खुलेआम सोशल मीडिया पर पोस्ट करते हैं। इतना ही नहीं, बहुसंख्यक समाज का वर्ग भी इस हिंसक भीड़ के समर्थन से में सड़क पर उतर आता है, जैसे कि कानपुर की घटना के बाद देखने को मिला। सियासत से लेकर जनता तक दबाव के चलते पुलिस द्वारा मुकदमा इतना हल्का लिखा जाता है कि तुरंत थाने से ही जमानत हो जाए और अभिव्यक्त अभियुक्त को जमानत रिहाई के के लिए अदालत में पेश ही ना होना पड़े। असद रिजवी की ये रिपोर्ट आप हमारी हिंदी वेबसाइट पर पढ़ सकते हैं। असंगठित वर्ग के मजदूरों के लिए एक राष्ट्रीय डेटाबेस रखने के लिए ऑनलाइन पोर्टल 26 अगस्त को शुरू किया गया। इससे पहले पिछले महीने की शुरुआत में सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र श्रम मंत्रालय को फटकार लगाई थी और ट्रेड यूनियनों से सुझाव मांगे थे। एक तरफ जहाँ श्रम संगठनों ने इसे सकारात्मक कदम मानते हुए इसका स्वागत किया है, वहीं उन्होंने इसकी कुछ खामियाँ भी गिनाई हैं। श्रम मंत्री भूपेंद्र यादव ने गुरुवार को ई-श्रम पोर्टल की शुरुआत की, जो केंद्र सरकार की देश के अड़तीस करोड़ असंगठित मजदूरों को आधिकारिक आंकड़ों में दर्ज करने की प्रक्रिया के तहत किया गया है। इसका नाम हुआ national database of unorganised workers. इस प्रक्रिया के तहत इसमें दर्ज हुए हर मजदूर को एक ई श्रम कार्ड दिया जाएगा, जिसमें एक बारह अंक का नंबर होगा। नरेंद्र मोदी सरकार इस डेटाबेस का इस्तेमाल असंगठित मजदूरों के लिए सामाजिक सेवा योजनाएँ शुरू करने के लिए इस्तेमाल करेगी। केंद्र सरकार के अनुसार निर्माण मजदूर, प्रवासी मजदूर, रेहड़ी पटरी वाले, घरेलू कामगार, दूध वाले, ट्रक चालक, मछुआरे, खेतीहार मजदूर, गिग और प्लेटफॉर्म वर्कर्स इस इस पहल में शामिल होंगे। कुछ प्रमुख चिंताएँ जिनमें यह भी शामिल है कि पंजीकरण की प्रक्रिया ही कई श्रमिकों के बहिष्कार का कारण बन सकती है। उन्होंने ये भी कहा कि है कि चूँकि ये एक पंजीकृत कर्मचारी को मिलने वाले लाभों के बारे में अभी तक कोई स्पष्टता नहीं है, लक्षित श्रमिक अपना पंजीकरण कराने में ज़्यादा उत्सुकता नहीं दिखा सकते हैं। हमारे देश की सियासत में अब ये स्थायी रिवाज ही बन गया है कि कोई सत्ताधारी दल जब विपक्ष में बैठा होता है तो वो जिस मुद्दे के विरोध का झंडा बुलंद किए रहता है, सत्ता में आते ही उसी एजेंडे को लागू करने को अपना राजधर्म बना लेता है। 28 अगस्त को देश की राजधानी में स्थित होटल ताज में हेमंत सोरेन सरकार ने महत्वाकांक्षी निवेशक सम्मेलन यानी इन्वेस्टर्स समिट का आयोजन किया, जिसमें मुख्यमंत्री ने झारखंड की औद्योगिक एवं निवेश प्रोत्साहन नीति 2021 को जारी करते हुए कई निजी कंपनियों के साथ दर्जनों एमओयू करार किए, जिसे लेकर सरकार को समर्थन दे रहे नागरिक समाज ने विरोध शुरू कर दिया है। सनद हो कि ये वही हेमंत हेमंत सोरेन हैं जो विपक्ष में रहते हुए पूर्व की सरकारों द्वारा निजी कंपनियों से किए गए एमओयू का मुखर विरोध करते थे। तब वे इसे प्रदेश के लिए आदिवासियों के जल, जंगल, ज़मीन की लूट की साजिश बताते बताया करते थे और सारे एमओयू रद्द करने की मांग किया करते थे, लेकिन आज वही हेमंत सोरेन बड़ी निजी कंपनियों से हाथ मिला रहे हैं। इसी निवेशक सम्मेलन में डालमिया कंपनी के साथ हुए एमओयू के बाद मुख्यमंत्री ने अपने ट्वीट में कहा कि जैसे हमारे बीच टाटा स्टील समूह के लोग हैं, डालमिया ग्रुप भी हमारे लिए नया नहीं है। आप सभी झारखंड परिवार का हिस्सा हैं। हम चाहते हैं कि हमारा परिवार और आगे बढ़े ताकि राज्य की समृद्धशाली पहचान देश दुनिया के सामने आए। इसी कंपनी के खिलाफ कुछ ही दिन पहले झामुमो की उड़ीसा इकाई ने आदिवासियों को समर्थन दिया था। उड़ीसा के सुंदरगढ़ जिला स्थित राजगांगपुर में इसी कंपनी की सीमेंट फैक्ट्री के विस्तारीकरण के लिए ज़मीन अधिग्रहण किया जा रहा है, जिसका विरोध वहां के आदिवासी समुदाय कर रहे हैं। संघर्षरत आदिवासियों को झामुमो का पुरजोर समर्थन मिला हुआ है। इस ज़मीन अधिग्रहण के लिए प्रशासन द्वारा बुलाई गई जन सुनवाई के विरोध में आदिवासी मूलवासी का साथ देने के लिए उनकी पार्टी की प्रदेश अध्यक्ष व बहन भी पहुंची पहुंची थी, लेकिन उन्हें कई पार्टी नेताओं के साथ होटल में ही नज़रबंद कर दिया गया था, जिसका विरोध खुद हेमंत सोरेन ने भी किया था। लेकिन वे अब उसी डालमिया कंपनी को झारखंड के लिए बुला रहे हैं। ये पहला मौका नहीं है जब मीडिया ने हेमंत सोरेन सरकार द्वारा निजी कॉरपोरेट कंपनियों से किए गए एमओयू करार करने पर इतना पुलकित होकर तारीफों के पुल बांधे हों। ताज होटल में दो दिनों तक चले इस निवेश सम्मेलन के आखिरी दिन शनिवार को देश की कई दिग्गज निजी कंपनियों के साथ दस हज़ार करोड़ निवेश पर सहमति बनी। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज मंगलवार 31 अगस्त को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में आज पाँच दिन बाद कोरोना के चालीस हज़ार से कम यानी तीस हज़ार नौ सौ इकतालीस नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से 24 घंटों में 350 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित छत्तीस हज़ार दो सौ पचहत्तर मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में पाँच हज़ार छः सौ चौरासी मामले भी कम हुए हैं। देश में संक्रमित लोगों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ सत्ताईस लाख अड़सठ हज़ार आठ सौ अस्सी हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख अड़तीस हज़ार पाँच सौ साठ लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित सत्तानवे दशमलव पाँच तीन फीसदी यानी तीन करोड़ उन्नीस लाख उनसठ हज़ार छः सौ अस्सी मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर एक दशमलव एक तीन फीसदी यानी तीन लाख सत्तर हज़ार छः सौ चालीस हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार अब तक कोरोना वैक्सीन की चौंसठ करोड़ पाँच लाख अट्ठाईस हज़ार छः सौ चवालीस डोज दी जा चुकी हैं, जिनमें से अभी तक उनसठ लाख बासठ हज़ार दो सौ छियासी वैक्सीन की डोज पिछले चौबीस घंटों में दी गई है। आज के लिए राउंडअप में बस इतना ही। हमारी खबरों को और विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं। हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो करें और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।